हेलो फ्रेंड्स, मैं Ankur Choudhary आज आपके सामने जो वीडियो लाया हूँ वो अपनी एक साइड की वीडियो लाया हूँ। एक साइड है हमने रिसेंटली कंप्लीट की, तो उस साइड पे कुछ मेजर प्रॉब्लम्स थी जो हमें सॉल्व करनी थी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा क्या समस्या थी, किस तरह से हमने उसका सॉल्यूशन किया और बनने के बाद वो किस तरह की हो गई है। तो आइए पहले मैं आपको साइड कंप्लीट होने के बाद कैसी हो गई है वो विजिट कराता हूं और बाद में मैं वीडियो में आपको बताऊंगा क्या प्राइस में हुई और समस्या वो क्या थी और किस तरह से वो सॉल्व हुई। तो आइए चलते हैं साइड की तरफ।
फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये रेस्टोरेंट है दादाजी की रसोई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरे नीचे जो है विनाइल फ्लोरिंग हो रखी है, विनाइल प्लैंक फ्लोरिंग हो रखी है और ये चारों तरफ पाइन वुड का काम हो रखा है। जो चारों तरफ की वॉल है, तीन, तीनों साइड की रेस्टोरेंट की वॉल है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कस्टमाइज़ लगी हुई है और कस्टमाइज़ भी आप देख सकते हैं किस तरह से शाइन कर रही है। इसके पीछे का कारण मैं आपको बताता हूँ। और ये आप देखिएगा, ये पूरे में पाइन वुड का काम हो रखा है, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ आप ये देख सकते हैं ये स्टेयर्स, तो यहाँ पे स्टेयर्स पे बहुत सी उखड़ जाती है, तो यहाँ एल्युमिनियम की स्ट्रिप्स लगाई हुई हैं, एल लगाई हुई हैं किलो से, जिससे ये डैमेज ना हो, तो स्टेयर्स पे भी विनाइल लगाई है।
फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा ये साइड, इसमें बाकायदा विनाइल फ्लोरिंग लगी हुई है और पूरे में पाइन वुड का काम हो रखा है। पूरे जो तीनों चारों तरफ से जो ये रेस्टोरेंट है इसमें चारों तरफ पाइन वुड का काम हो रखा है। तो ये जो रेस्टोरेंट है ये है दादाजी की रसोई। तो इसी के अंदर हमने ये पूरा इंटीरियर का जो काम है, जो टास्क है वो कंप्लीट किए। तो इसमें जो मैंने बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में कि क्या समस्या थी, तो जो समस्या आपको मैं बताऊं, आप ये देखिए ये वाला है। तो पहले इस तरह की कंडीशन थी, पहले कस्टमाइज लगा रखी थी वहाँ पे, तो इस तरह से ये डैमेज हो रखा था पूरा एरिया। जो डैमेज पार्ट है वो डैमेज किस वजह से था, क्योंकि यहाँ पे दीमक आ रखी थी, वुड है, वुड का काम हो रखा है, तो वहाँ पे दीमक है बहुत ज़्यादा, तो दीमक की वजह से वो कस्टमाइज भी डैमेज हो, हो गई थी और जो पीछे की वुड है वो सारा डैमेज हो गया था। और नीचे का जो फर्श लगा हुआ था, वो रेस्टोरेंट है काफ़ी ज़्यादा चलता है, तो वो घिस घिस के इस तरह से फेड हो गया था बहुत ज़्यादा। तो हमने ये जो फ्लोर है ये पूरा रिप्लेस करके नई विनाइल फ्लोरिंग लगाई प्लैंक वाली, और जो डैमेज पोर्शन था वॉल के ऊपर इस तरह से ये दीमक वाला जो वुड ख़राब हो रखी थी उसके ऊपर भी हमने कस्टमाइज़ लगाई। तो ये कस्टमाइज़ कैसे लगाई वो मैं आपको समझाता हूँ, लगाने का तरीका क्या रहा। तो सबसे पहले उस दीमक वाले पार्ट को जो भी ख़राब था उसको हटा के वहाँ पे टफन ग्लास लगाया गया। टफन ग्लास जब इंस्टॉल हो गया, वहाँ पे लग गया, तो उसके ऊपर से जो विनाइल बेस डिज़ाइनर कस्टमाइज़ है वो उसके ऊपर लगा दी गई और ये इस तरह से वॉल तैयार हो गई। तो और जो विनाइल थी, पुरानी विनाइल, उसके ऊपर उसे हटा के उसके ऊपर विनाइल प्लैंक लगा दिया गया। अब बात कर लेते हैं ये दोनों टास्क हमने क्या प्राइस में किए। तो ये दोनों टास्क हमने सत्ताईस हज़ार रुपये में कंप्लीट किए। जो विनाइल फ्लोरिंग लगाई वो तेईस हज़ार में लगाई, और जो हमने जो हमने ये फिल्म लगाई वो आपकी चार हज़ार रुपये में लगाई। तो टोटल हमने सत्ताईस हज़ार रुपये में ये दोनों टास्क कंप्लीट किए। तो आप भी अगर अपने वॉल को, दीमक वाले पार्ट को, या कहीं आप रेस्टोरेंट में हैं, घर है, या कहीं भी इस तरह का काम कराना चाहते हैं, कोई डिज़ाइनर बनाना चाहते हैं और वॉल पे बहुत ज़्यादा नमी है या दीमक है, तो आप टफन ग्लास लगवा के उसके ऊपर से विनाइल पेस्ट करा सकते हैं, जो कि एक अच्छा ऑप्शन है आपकी सीपेज वाली वॉल को या दीमक की, अगर वॉल पे दीमक है या और कोई कमी है उसको हाइड करने के लिए, छुपाने के लिए। तो ऐसी ही वीडियो, इंटीरियर रिलेटेड वीडियो मैं लाता रहता हूँ। अगर लगता है ये वीडियो आपके काम की है, आपके किसी जानकार के काम की है, तो ये वीडियो उन्हें शेयर जरूर कीजिएगा। और ऐसी ही इंटीरियर रिलेटेड वीडियो, इंटीरियर के कंटेंट को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।